हमारे साथ कांग्रेस के नेता हुसैन दलवाई, उनसे बात करते हैं। आ, सर, अगर प्रधानमंत्री सीजीआई के घर पर जाते हैं गणपति जी के दर्शन करने के लिए, तो आखिर आप लोग का एतराज क्यों है?
ऐसा है, ये देखिए कि अपने संविधान कार्य कार्यकारी मंडल और न्याय मंडल, इसमें फर्क किया गया है बहुत अच्छी तरह से। यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन, सरकार यानी मंत्रिमंडल, न्याय व्यवस्था, ये सब अलग अलग है। यहाँ का चुनाव आयोग भी अलग है और हर इसके मर्यादा तय है, इसमें इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। अभी गणपति का दर्शन लेना कोई गैर बात नहीं है। ये देश में सेक्युलरिज्म है तो भी हर मजहब को, हर धर्म को अपना अपना धर्म पालने का अधिकार दिया गया है। ये बहुत बड़ी बात है, ये अपने देश में ही हो रहा है। लेकिन उनके घर जाना और वहां गणपति का ये करना, इसका मतलब ऐसा है, प्रधानमंत्री ने हमारे चीफ जज जज जो हैं उनके ऊपर कहां न कहां दबाव लाने का काम किया है और ये बिल्कुल गलत बात है। इस तरह से उन्होंने उनको आने देना भी, भी गलत है। हमारे जज साहब ने उनको आने देना भी गलत था और इन्होंने वहां जाना भी गलत था। एक तरह से हम बोले सो कायदा जो अभी चला है, वैसा एक तरफ से ये न्याय व्यवस्था के ऊपर दबाव लाने का जो काम है वो बिल्कुल गलत है।
सर, एक
और एक बात ध्यान में रखिए कि इन्होंने बहुत सारे जो ये दिए हैं उसके बारे में बहुत सारी चर्चा भी है। जैसा कि आप महाराष्ट्र में बलात्कार होते होते हैं, वो हो रहे हैं, उसके बारे में कुछ नहीं बोलते और बंगाल के बारे में ही बोलते रहते हैं। तो यहाँ जुडिशरी निरपेक्ष है ऐसा लोगों को लगता नहीं। मैं खाली यही उदाहरण नहीं मैं देता हूँ, महाराष्ट्र में जो सरकार गिर गई और जिस तरह से असंवैधानिक सरकार चली है उसके बारे में क्या है, इसके बारे में तीन साल ये केस चली है, इतने दिन लगते हैं, ये बिल्कुल गलत बात है। मेरे ख्याल से ये हम इस तरह से होना बिल्कुल गलत है। यहाँ सेपरेशन ऑफ पावर ये जो बात है वो कहाँ न कहाँ तोड़ी जा रही है और हमारे चीफ जज जो हैं उनके बारे में लोगों में भी एक संदेह है कि इनका सुलूक अच्छा नहीं है।
आप सर ये देखिए, दो चीजों को मिक्स कर रहे हैं। आप केसेस का जिक्र कर सकते हो, वो आपकी राय है, लेकिन अगर धार्मिक त्योहार है, हम जिस तरह हर किसी की अपनी अपनी फेथ है, वो काम क्या करते हैं उनको काम की वजह से जज किया जाए। अगर वो काम के बाद अगर कोई अपना त्यौहार मनाते हैं और त्यौहार के दौरान अगर कोई जो उनके जान पहचान वाले हैं या बाहरी लोग अगर दर्शन करने आते हैं, तो इससे आप दोनों को जोड़ कैसे रहे? ये तो सरासर गलत बात होगी।
ऐसा है, घर में गए उनके, सार्वजनिक स्थान पे जाना और घर में जाना उसमें फर्क है, ध्यान में रखिए। ऐसा है, आप सार्वजनिक स्तर पे अगर वो हो रहा है, वहां गए प्रधानमंत्री तो अलग बात है, और वहां दोनों मिले तो भी अलग बात है, उसकी, उसके बारे में मैं नहीं बोलता। ये ऐसा है कि उनके घर जाना,
घरगुती गणपति तो उसके लिए दर्शन के लिए घर पे ही जाना होगा।
अरे घर जाना इसका मतलब ऐसा है प्रधानमंत्री ने उनके ऊपर दबाव लाना है, ये और वे बिल्कुल गलत बात है।
आस्था को आप दबाव से जोड़ रहे हैं।
इस देश में ऐसा है, सरकार तो कुछ मानती ही नहीं, यहाँ संविधान को ठुकराने का काम हर दिन हो रहा है, ये भी एक तरह से ठुकराने का मामला है। हमारे साथ रहो ये बोलने के लिए प्रधानमंत्री उधर गए और उन्होंने उनका स्वागत जो किया वो गलत बात है।
अगर आपके घर पे कोई मेहमान आता, अगर आप, आप त्यौहार मनाते हैं, आपके त्यौहार के दौरान अगर कोई मेहमान आपके घर पर आता है तो स्वाभाविक सी बात है आप जो है एज ए जो भी गेस्ट आता है उसका आप स्वागत ही करेंगे। आप दोनों चीजों को कंबाइन करें जो टेक्निकली सही नहीं है।
ऐसा ये यहाँ कोई आया है मेहमान और उसने दर्शन लिया, ऐसी बात नहीं है, वो प्रधानमंत्री हैं, ये बात ध्यान में रखना। प्रधानमंत्री ने उनके इधर जाना और जज के इधर, चीफ जस्टिस के इधर जाना, इसमें कोई फर्क नहीं। ऐसा कैसे खाली और मेहमान है, ऐसा नहीं मानना है। ये, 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 ये चलेगा नहीं। ये, ये एक तरह से आप संविधान को ठुकराने का काम कर रहे हैं।
देखिए, अब बीजेपी की तरफ से क्या दलील दी जा रही है, उनका ये कहना है कि प्रधानमंत्री वहां पर चीफ जस्टिस के घर पर गए दर्शन करने के लिए, इस पर आपकी आपत्ति नहीं, आपकी आपत्ति कि वो गए गणपति बापा की पूजा कर रहे हैं, चीफ जस्टिस गणपति बापा की पूजा कर रहे हैं, इससे आप लोगों को ऐतराज है। पहले जब आ, इसमें आ, ईद के दौरान जब इफ्तारी होती थी तब बड़े नेता जब जाते थे तब उस पर तो कोई ऐतराज नहीं होता था, आज भगवान गणेश की पूजा हो रही इसीलिए आपको ज्यादा आपत्ति है।
नहीं नहीं, बिल्कुल गलत बात है। ये हमेशा उनकी ये रहती है, क्या हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करते हैं, वैसा ही है। गणेश जी की पूजा करना ये कोई गैर बात है, ऐसा नहीं, मैं पहले ही बोला, कोई उसमें इतराज नहीं है। वो प्रधानमंत्री अपने घर में कर सकते हैं ना, सार्वजनिक स्तर पे। यहाँ अमित शाह साहब आए थे, वो बहुत जगह गए, किसने कोई इसके ऊपर कोई बोला क्या, किसने आपत्ति जताई क्या? कोई आपत्ति नहीं। सवाल यह है कि वो चीफ जस्टिस है और उनके घर में प्रधानमंत्री ने जाना, ये दो व्यक्ति की बात नहीं है, दो स्थानों की बात है,
दो इंस्टीट्यूशंस की बात आप।
दो इंस्टीट्यूशंस की बात है जो संविधान में अलग-अलग किए गए हैं।
चलिए सर, इसके अलावा एक बड़ा मुद्दा और है वक्फ संशोधन बिल का। आप क्यों इस बिल का विरोध कर रहे हैं और आपकी क्या मांग है?
ऐसा है कि जिस ढंग से वो बिल आया गया है ना, वो उसका मकसद ही गलत बात है। ऐसा है, मैं बोलूंगा तिरुपति के मंदिर के बारे में ऐसा क्यों नहीं बिल लाते हैं? वहां क्या हो रहा है जरा देखो। वहां बाल काटते हैं ना, उसमें भी बहुत बड़े पैमाने पे पैसा आता है, उसका क्या करेंगे? हमारा सिद्धि विनायक है, शिरडी है, वैष्णव देवी है, जगन्नाथपुरी है। मैं वहां वहां गया था तो मैं वो मंदिर में जाना चाहता था, मुस्लिम करके मुझे जाने नहीं दिया। कितनी गलत बात है। तो इसके बारे में क्या करेंगे? खाली वक्फ के बारे में क्यों करते? वक्फ के मतलब, मतलब ऐसा है कि वक्फ की जायदाद जो है वो सरकारी जायदाद नहीं है। लोगों ने खुद मुसलमानों के बेवा औरतें हैं, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, गरीब लोग हैं, उनको मदद करने के लिए अपनी जायदाद दी है। वो बहुत अच्छी बात है ना। मुसलमानों में एक टू पॉइंट फाइव परसेंट आप हमेशा ज़कात देनी चाहिए, ऐसा कहा गया है। अच्छी बात है ना। वो लोग देते हैं तो उसको आप वहाँ सरकारीकरण उसका करने की क्या जरूरत है? वहाँ को कुछ गलती होगी तो उसकी चर्चा हो सकती है, उसमें कुछ बदलाव लाओ, लेकिन जानबूझ के वो उसका सरकारीकरण करना, सरकार ने वो अपने हाथ में वो लेना बिल्कुल गलत बात है।
देखिए, आरोप सर अब ये लग रहा है ना कि इस संशोधन बिल के खिलाफ बाकायदा कैंपेन चलाया जा रहा है। मुस्लिम मोहल्लों में मौलाना जो है स्पीकर अपने कंधे पर लेकर चल रहे हैं, कह रहे कि आप बाहर निकले, इसका विरोध करिए। क्यूआर कोड से स्कैन किया जा रहा है ताकि उनके जो मत है वो जेपीसी तक पहुंच जाए। एक तरह से लोगों को भड़काने का प्रयास हो रहा है, इस तरह का आरोप लग रहा है।
ऐसा है कोई मंदिर के बारे में होगा तो कितना भड़कते हैं लोग। ये ज-, ये ऐसा ये कहाँ ना कहाँ ये एक संस्था है, वो संस्था आप उसका सरकारीकरण क्यों करना चाहते हैं? हर मुसलमान को लगेगा ही ना कि यहां से हमें कुछ मदद मिलती है, वो मदद कल मिल जाएगी ना, हमें सरकार के दरवाजे तक जाना पड़ेगा। हर बात में सरकार का इंटरफेरेंस काय के लिए चाहिए? बिल्कुल गलत बात है। आप इस तरह का ये जो मंदिर है, बड़े बड़ी मंदिर हैं, उसका इंटरफेरेंस सरकार करती है क्या? अभी जो मंदिर बहुत ब-, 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 जहाँ जिसका उद्घाटन म-, प्रधानमंत्री जी ने किया, वहां इस तरह का सरकारीकरण है क्या? ये मेरे ख्याल से कुछ हमारे मौलाना लोगों तो को बताते होंगे तो गलत बात है, ऐसा मुझे नहीं लगता। भड़काना नहीं चाहिए, हिंदू मुस्लिम उसमें से नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल ये है, शांति से होना चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात ऐसी है कि उसकी जो जेपीसी है, वो जेपीसी की एक तो मुदत बढ़ाई है, उसमें बड़े पैमाने पे लोगों को अपनी बात रखनी है, उसमें स्टेक होल्डर्स बड़े पैमाने पे हैं, वो उनको आने दो ना, छह महीने चलने दो ना। इतनी गड़बड़ी क्यों कर रहे हैं कि इतने जल्दी करने की क्या जल्दबाजी जो हो रही है वो क्यों हो रही है?
धीरे से करो ना, उसके ऊपर लोगों का लोग का क्या कहना है आने दो। मैंने जेपीसी को लिखा है, ये जेपीसी के जो चेयरमैन है उनको भी लिखा है, उसके सेक्रेटरी को लिखा है कि ये मुद्दत छह महीने छह महीने से बढ़ा दीजिए मुद्दत। हर दिन बैठकें हो रही है, क्यों ऐसा दूसरे बा, बा, बारे में नहीं हुआ, खाली इसके बारे में सरकार इतना क्यों कर रही है? क्योंकि ये जो जायदाद जो लोगों ने दी है उस जायदाद के ऊपर सरकार की आंखें हैं, नजर है, कहाँ ना कहाँ मुसलमानों का कुछ भला नहीं होना चाहिए। एंटी मुस्लिम सारा उनका रवैया है, इसलिए ये हुआ ये लोगों को लगता है, इसलिए लोग इसके खिलाफ है।
सर, एक दो बयान काफी वायरल हो रहे हैं। एक सरवर चिश्ती का है जहां वो कह रहे हैं कि इसके खिलाफ सड़क पर आइए, सड़क पर आना इस तरह से एक तरह से कह रहे हैं लोगों को कि आप सड़क पर आइए आंदोलन करें, तो इसे आधार बनाया जा रहा है कि भड़का रहे लोगों को, युवाओं को खास तौर पे कि इस बिल के खिलाफ सड़क पर आओ आंदोलन करो।
नहीं नहीं, सड़क बड़क पे आने की जरूरत नहीं, ऐसा है बहुत सारे इसमें है, अलग अलग तरह से इसको विरोध कर सकते हैं। और शांति से गांधी जी ने सड़क पे आए थे, वो वैसे शांति से अगर कोई सड़क पे आता है तो उसको विरोध करने की जरूरत नहीं है, ऐसा मुझे लगता है।
जाकिर नाइक ने भी वीडियो रिलीज किया, वो भी कह रहा है कि अगर इसके खिलाफ एकजुट नहीं हुए तो तकलीफ हो सकती है। साथ ही वो ये भी कह रहे हैं अगर ये बिल पारित हो गया तो बद्दुआ लगेगी खुदा की।
नहीं नहीं, वो इस तरह से बात करना बिल्कुल गलत बात है। वो जाकिर नाइक क्या बोला मुझे मालूम नहीं। मैं यही कहूँगा कि जो भी आंदोलन चला है अभी लोग उसके ऊपर अपने ख्यालात पेश कर रहे हैं। जेपीसी ने इतनी जल्दबाजी करनी नहीं चाहिए, मुद्दत बढ़ानी चाहिए, लोगों का क्या कहना है देखना चाहिए और उसके ऊपर निर्णय लेना चाहिए। एक बीजेपी के लोग जो कहते हैं वही सही बात है, इस तरह से निर्णय नहीं होना चाहिए।
चलिए, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो साफ तौर पे इनका कहना था कि छह महीने तक की मोहलत और बढ़ाई जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो अब तक अपनी बात जेपीसी के सामने नहीं रख पाए और इसीलिए छह महीने का वक्त बढ़ाया जाए, इस तरह की मांग कांग्रेस के नेता हुसैन दलवाई कर रहे हैं। कैमरामैन देवेंद्र दयालकर के साथ दिनेश मौर्य, india TV, मुंबई।